नमस्कार दोस्तों, all TET taiyari channel में आप सभी साथियों का फिर से एक बार स्वागत है। साथियों, आप सभी के लिए डेली अखबार के माध्यम से जो भी न्यूज़ प्रकाशित की जाती है सुबह सुबह मैं आप सभी के बीच में लाने की पूरी कोशिश करता हूं। आप सभी से विनम्र निवेदन है कि आप लोग वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। BPSC परीक्षा पास करने वाले शिक्षकों को ही मिलेगा राज्यकर्मी का दर्जा, प्रोफेसर चंद्रशेखर का ये कहना है। आप सभी जानते हैं कि बिहार में अभी भूचाल जो है वो आ गई है एक तरह से नई शिक्षक नियमावली 2023 को लेकर के। राष्ट्रीय जनता दल के द्वारा शहर के पश्चिम पल्ली स्थित राजद युवा जिला अध्यक्ष के कार्यालय में अंबेडकर पर चर्चा का आयोजन किया गया। आयोजित परिचर्चा के जरिए राजद समर्थकों को पार्टी के कार्य एवं विस्तार को लेकर के दिशा निर्देश दिया। आयोजित परिचर्चा का उद्घाटन प्रदेश के शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर के द्वारा किया गया। इस मौके में राजद विधायक इजहार हसफी और भी जो थे वहां पर मौजूद थे। परिचर्चा के उपरांत शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर ने पत्रकार से बातचीत करते हुए केंद्र सरकार पर जमकर निशाना साधा और उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार के द्वारा तानाशाही थोपने का प्रयास किया जा रहा है और सरकारी उपक्रमों को बेचा जा रहा है। शिक्षा मंत्री प्रोफेसर, प्रोफेसर चंद्रशेखर ने कहा कि संविधान को आरक्षण लागू करवाने, बेरोजगारी दूर करने, किसानों को उनका अधिकार दिलाने के लिए परिचर्चा का आयोजन किया जा रहा है। वहीं नई शिक्षक नियमावली को लेकर के उन्होंने कहा कि बेरोजगारों को नौकरी देने के लिए नई नियमावली लाई गई है। उन्होंने कहा है कि इससे किसी को कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। शिक्षा मंत्री ने आने मतलब आगे कहा कि बेरोजगारी के तकलीफ में सरकार शामिल होना चाह रही है और लाखों बहाली निकाली जाएगी। उन्होंने कहा है कि जो शिक्षक पास करेंगे वे राज्यकर्मी का दर्जा प्राप्त करेंगे। वहीं उन्होंने कहा है कि शिक्षा व्यवस्था में सुधार के लिए नई नियमावली आई है एवं मेरे समय में चार बड़े अधिकारी निलंबित किए जा चुके हैं। वहीं पत्रकारों द्वारा शिक्षा विभाग में व्याप्त भ्रष्टाचार सहित अन्य मामलों को लेकर पूछे गए सवाल पर उन्होंने जांच करवाने की बात भी कही। अब यहां पर शिक्षा मंत्री ने कहा कि बेरोजगारों की तकलीफ में सरकार शामिल होना चाह रही है, इसके लिए लाखों की बहाली निकाली जाएगी, निकाली जाएगी और बहाली आने वाली है, इसमें बहुत फर्क है। माननीय शिक्षा मंत्री जी अपने बयानों के द्वारा लगातार बिहार के तमाम शिक्षक अभ्यर्थियों को और तमाम नियोजित शिक्षकों को परेशान कर रहे हैं। आप बोलेंगे परेशान कैसे कर रहे हैं? नियोजित शिक्षक इसलिए परेशान हैं कि भाई हम BPSC के माध्यम से परीक्षा नहीं देंगे, हमको डायरेक्ट राज्यकर्मी का दर्जा दिया जाए क्योंकि हमने बहुत दिन कार्य कर लिया है। एक तरफ जो शिक्षक अभ्यर्थी हैं बहुत सालों से, चार सालों से बहाली का इंतजार कर रहे थे, लेकिन शिक्षक नहीं बने अभी तक। आगे BPSC के माध्यम से शिक्षक बहाली होगी, कब होगी नहीं होगी कोई समय सीमा नहीं है। वहीं पर जो सरकार के मंत्री हैं या विधायक हैं या कार्यकर्ता हैं, उनका कहना है कि अब जो शिक्षकों की बहाली होगी वो बिल्कुल फ्रेश बहाली होगी और उसमें टैलेंटेड शिक्षक आएंगे, यानी कि विद्वान शिक्षक आएंगे। तो इतने सालों से जो पढ़ा रहे हैं साढ़े तीन लाख नियोजित शिक्षक, क्या उनमें टैलेंट नहीं है? क्या उनमें गुण नहीं है? क्या वे विद्वान नहीं हैं? क्या आप उसी साढ़े तीन लाख शिक्षकों से बिहार के गरीब बच्चों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा देंगे जिसका आप निंदा कर रहे हैं? BPSC के माध्यम से आप पचास हजार, चालीस हजार, तीस हजार शिक्षकों की बहाली कर लेंगे, क्या उससे बिहार में गरीब बच्चों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा मिलेगी? ये प्रश्न है बिहार के तमाम शिक्षक अभ्यर्थियों का और शिक्षक का। तो कहने का मतलब यही है कि बोलना कुछ करना कुछ। सरकार में थे या हैं तो पहले क्या बोलते थे बीजेपी के लोग, अब राजद के लोग या अन्य पार्टियां सरकार में हैं तो अब क्या बोल रहे हैं? ये सब ध्यान देना बहुत जरूरी है। यहाँ पर शिक्षक अभ्यर्थियों को और शिक्षकों को बरगलाया जा रहा है। बिहार का इतिहास है कि आज तक शिक्षक के हित में कोई भी कार्य नहीं हुआ, आना होने वाला है। मैं ये बात इसलिए कह रहा हूं क्योंकि कहीं से भी सकारात्मक दिखाई नहीं दे रही है। आप लोग बने रहिए all TET taiyari channel के साथ। पल पल के अपडेट आप सभी को देता हूं, देता रहूंगा, विश्वास दिलाता हूं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके एकजुटता का परिचय जरूर दीजिएगा। अभी के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। सर धन्यवाद साथियों।
सब्सक्राइब कीजिए all TET taiyari को, दबाइए इस बेल आइकन को ताकि हमारा वीडियो आपको सबसे पहले मिले। शेयर करें अपने दोस्तों के साथ ताकि वो भी उसका लाभ उठा सके। ये सब बिल्कुल फ्री।